लो जी, Babar Azam पे इल्ज़ाम लगा दिया कि यारी दोस्ती 11 है उसकी, फ्रेंडशिप 11 है। Babar Azam apne doston ko खिलाता है, Babar Azam उनको खिलाता है जो साथ उसके खाना खाते हैं, जो ड्रेसिंग रूम में उसके साथ रहते हैं, जो जी जी करते हैं, जो उसकी बात मानते हैं। ये इल्ज़ाम मैंने नहीं लगाया, ये इल्ज़ाम दो दिन पहले तो मोहम्मद आसिफ ने लगाया, हमारे अपने मीडिया वाले लगा रहे हैं और फैंस बहुत लगा रहे हैं। पूरा सोशल मीडिया भरा हुआ है जी, हसन अली सिलेक्ट हो गया है, Babar Azam ने अपना दोस्त डाल लिया। और भाई वो सेवन्थ चॉइस बॉलर है यार, आपके पहले तीन पेसर्स हैं टीम में, नसीम इंजर्ड आपका, हसनैन इंजर्ड और हसानुल्लाह भी इंजर्ड है, तो सातवें नंबर पे भी हसन ना आए। क्या 2017 की चैंपियंस ट्रॉफी भूल गए, उसका फाइनल भी भूल गए? मैन ऑफ द टूर्नामेंट कौन था? आखिरी जो जीता था टाइटल आपने 2017 में जीता था चैंपियंस ट्रॉफी का, आखिरी एशियन टीम पाकिस्तान है आईसीसी टाइटल जीतने वाली, और वो हसन अली ने ही जितवाया था। इतनी जल्दी अपने हीरोज़ को ना भुला दिया करें। हसन अली ने सही कहा था, बेन स्टोक्स होता ना अगर पाकिस्तान का प्लेयर तो 2016 में उसका करियर एंड था, जब Carlos Brathwaite, remember the name, ने उसको चार बॉलों पे चार छक्के लगाए थे ना, ना 2019 का वर्ल्ड कप जिताता वो फिर इंग्लैंड को, ना वो 2022 का टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप जिताता, ना एशेज जिताता, ना इतना कामयाब कप्तान बनता इंग्लैंड का। अगर इंग्लैंड की सोच आप जैसी होती, इंग्लैंड की छोटी सोच होती, इंग्लैंड की सोच छोटे पाकिस्तानियों जैसी होती, हर पाकिस्तानी जैसी नहीं, वो छोटी ज़हनियत के पाकिस्तानी जैसी होती जो अपने कप्तान पे इल्ज़ाम लगा रहे हैं। आप वही लोग हैं या कुछ लोग और थे जो एक और जनरेशन थी जो शाहिद अफरीदी पे इल्ज़ाम लगाती थी कि सिंधी और कराची के प्लेयर खिलाता है, ये खालिद लतीफ़ खिलाता है, ये आपके जो बाकी प्लेयर्स हैं फवाद आलम उनको मौका देता है, कराची से नीचे नहीं देखता, ये शाहजेब हसन खिलाता है, मोहम्मद समी खिलाता है। 2016 के टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में भी खालिद लतीफ़, मोहम्मद समी ये खिलाए थे शाहिद अफरीदी ने कप्तान होकर, तो आपने इल्ज़ाम लगा दिया था। 2010 में भी फिर मिसबा पे इल्ज़ाम लगाया आपने कि सुई गैस के प्लेयर खिलाता है, पंजाब के फैसलाबाद के प्लेयर खिलाता है, अयूब डोगर को डेब्यू करा दिया, असद अली को खिला दिया, मोहम्मद तला को खिला दिया। आपका तो काम है हर कप्तान पे आपने क्रिटिसिज्म करना है। सरफराज पे कहते थे कि उसने कीपर तैयार नहीं किया, रिजवान के साथ ज्यादती की, रिजवान के दो सौ थे ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट 2019 के वर्ल्ड कप से पहले, लेकिन वो रिजवान को नहीं लेके गया क्योंकि वो इनसिक्योर था, वो चाहता था उसकी जगह पक्की रहे। आपने सरफराज पे भी कराची के प्लेयरों को खिलाने का इल्ज़ाम लगाया। आपने तो हर दफ़ा इल्ज़ाम लगाया है, आपका ये काम है। ये जो पेसिमिस्ट फैंस है ना, जो सिर्फ बुरा सोचते हैं, छोटी सोच वाले, जो मीडिया के लोग भी हैं, आप लोग तनकीद करें, तनकीद बराए तनकीद करते हैं, आप लोग तनकीद बराए इस्लाह नहीं करते। आप लोग जो क्रिटिसिज्म है ना, ये किसी कप्तान को नहीं सुनना चाहिए। तो भाई Babar Azam जो है ना, उसने दो आईसीसी Events में अब तक पाकिस्तान की कप्तानी की है और दोनों में माशाल्लाह से वो नॉकआउट स्टेजेस में गया है, एक सेमीफाइनल एक फाइनल वो खेला है। इंशाल्लाह वर्ल्ड कप जीतेगा, आपको कह रहा हूँ, इकतीस साल बाद Babar Azam ही आपको वर्ल्ड कप जिताएगा। इतनी जल्दी उम्मीद ना हारें। इमरान खान के बाद Babar Azam आपको 2023 में इंडिया में वर्ल्ड कप जिताएगा, अहमदाबाद में 19 नवंबर को। अभी लिख लें, कमेंट करें, किसी को शक है तो कमेंट करें, आए बेट लगाएं मेरे साथ, जीतेगा पाकिस्तान वर्ल्ड कप, सारे ग्रुप स्टेज के मैचेस दोनों सेमीफाइनल और फाइनल भी जीतेगा। क्यों नहीं आप ऐसा सोच सकते? पाकिस्तानी नहीं है, पुख्ता आपका अज़म नहीं है क्या? आपने वो हाफ ग्लास एम्प्टी हाफ ग्लास एम्प्टी देखना है, हाफ ग्लास फुल नहीं देखना। थोड़ी सोच जो है ना उसको बड़ा करें, थोड़ा सा पॉजिटिव सोचना सीखें, ठीक है, प्लीज़। और आपसे रिक्वेस्ट है कि इस तरह के इल्ज़ाम ना लगाएं। ये यारी दोस्ती 11, फ्रेंडशिप 11, पाकिस्तान की टीम आज हैदराबाद पहुंच जाएगी रात को, सपोर्ट करें, पाकिस्तान के प्लेयर्स को सपोर्ट की ज़रूरत है। इस तरह का क्रिटिसिज्म नहीं सुनना चाहते वो, मोराल डाउन होगा, कॉन्फिडेंस गिरेगा उनका। प्लीज़ सपोर्ट करें सोशल मीडिया पे, हर जगह, व्हाट्सएप पे, इंस्टा पे, जहाँ जहाँ कर सकते हैं, फेसबुक पे, ट्विटर पे सपोर्ट करें। पाकिस्तान की ट्वेल्थ मैन बने, क्राउड उसका सपोर्ट करता है पाकिस्तान को, जैसे इंडिया का करता है उसी तरह बने आप भी। Thank you.